आज की इस वीडियो में मैं आपको पाँच रुपए के सबसे कीमती पाँच सिक्के के बारे में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले ये जो साइड स्क्रीन है, आप जिस वीडियो का थंबनेल देख रहे हैं, अगर इस वीडियो का नोटिफिकेशन अभी आप तक नहीं पहुंचा है तो इस वीडियो का नोटिफिकेशन आज की इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैं पिन कर दूंगा। ब्लू कलर में इस वीडियो का लिंक होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। कहीं पर सर्च करने की, ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। तो आइए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। एक और बात दोस्तों, पांच सिक्के के बारे में तो मैं बताऊंगा, लेकिन एक छठा सिक्का है, मतलब सिक्स Coin एक है जो बोनस टिप्स है मेरे तरफ से, वो भी मैं बताऊंगा। शायद उस सिक्के के बारे में अभी तक आपने नहीं सुने होंगे, अगर सुने हुए तो आप कीमत प्राइस नहीं जानते हैं। तो टोटल छः Coin होगा। मैं हूं दीप, आप देख रहे हैं आपका अपना सबसे पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल Numispage. पहला सिक्का है crop science या फिर second international crop science congress. ये साइड स्क्रीन में आप देख सकते हैं। कौन नहीं जानता इस सिक्के को, चाहे वो कलेक्टर हो या फिर ना हो, कम या ज़्यादा सबको इस सिक्के के बारे में मालूम है और सभी, लगभग सभी जानते हैं। थोड़े अगर Coin के साथ जुड़े हुए हैं तो जानते हैं ये बहुत ही कीमती सिक्का है। और सच में दोस्तों, आज की डेट में ये सिक्का एक्स रेयर कैटेगरी में आता है और सच में ये सिक्का एक कीमती सिक्का है। मेरे कलेक्शन में तो ये सिक्का अभी तक नहीं है, मेरे पास था लेकिन मैंने बेच दिया था बहुत पहले और उसके बारे में भी मैंने वीडियो बनाया था। लेकिन फिर भी दोस्तों आइए जानते हैं प्राइस। देखिए आज के इस वीडियो में जो भी मैं पाँच रुपए के सिक्के के बारे में बताऊंगा वो सभी नाइन ग्राम का है, नौ ग्राम का है और उसका जो डायमीटर है वो ट्वेंटी थ्री एम एम का है और सभी सिक्का copper nickel का है। तो ये हो गया। अब दोस्तों इसके बाद जो डिज़ाइन है और या फिर जो मिंट मार्क है वो भी मैं बता दूंगा, लेकिन ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाऊंगा क्योंकि जो भी सिक्का है आप जानते हैं। मैं बस प्राइस बताऊंगा आज की डेट में ग्राउंड जो प्राइस चल रहा है Coin बुक के हिसाब से crop science का सिक्का या फिर जो भी छः Coin के बारे में मैं बताऊंगा, आपको ज़मीन आसमान का फर्क दिखेगा। तो इसीलिए Coin बुक का रेफरेंस भी आज के इस वीडियो में मैं नहीं लूंगा, जो ग्राउंड प्राइस है वो मैं आपको बताऊंगा। देखिए crop science वाला ये जो पाँच रुपये का सिक्का है ये एक सिंगल मिंट सिक्का है। 1996 में सिर्फ कोलकाता मिंट से इस सिक्के को इशू किया गया था। आइए आप जानते हैं प्राइस। आज की डेट में पाँच रुपये crop science सिक्के का प्राइस है यूएनसी कंडीशन में लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, यूएनसी कंडीशन में थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। अगर एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में आपके पास है ये सिक्का तो आपको मिल सकता है बीस हज़ार से बाईस हज़ार रुपये तक, ट्वेंटी थाउजेंड से twenty two thousand, twenty two thousand तक। उसके बाद दोस्तों अगर वेरी फाइन कंडीशन में है तो फिर भी आपको मिल सकता है चौदह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये तक। अब दोस्तों आप डिफरेंस देख सकते हैं प्राइस का। और अगर फाइन कंडीशन में है, मतलब घिसे पीटे कंडीशन में है, तो फिर भी आपको इस सिक्के का मिल सकता है आज की डेट में लगभग सात हज़ार से आठ हज़ार रुपये तक, सेवन थाउजेंड से एट थाउजेंड रुपये तक। ये सिक्का दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूं, ये सिक्का एक रेयर और कीमती सिक्का है। दूसरा जो सिक्का है वो है दोस्तों मेरे हाथ में है, वो है ये 75 इयर्स ऑफ dandi March. आप सोचेंगे कि dandi March का सिक्का तो सर्कुलेशन में मिलता है, लेकिन वो दोस्तों स्टील वाला मिलता है। लेकिन ये जो सिक्का है ये है copper nickel वाला। और इस सिक्के के बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया था। ये जो सिक्का मेरे हाथ में आप देख रहे हैं ये मुझे नहीं मिला था, किसी और को सर्कुलेशन से मिला था। वो वीडियो भी है दोस्तों, आप देख सकते हैं। आप मेरे चैनल के प्रोफाइल में जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर आपको मिल जाएगा। देखिए जो मैंने कहा dandi March वाला ये सिक्का आपको स्टील में भी देखने को मिलेगा, लेकिन स्टील का वैल्यू नॉर्मल वैल्यू है, कॉमन सिक्का है आज भी। लेकिन copper nickel का जो सिक्का है सर्कुलेशन का आज की डेट में रेयर कैटेगरी का, रेयर कैटेगरी में आता है और रेयर कैटेगरी के स्केल में बहुत ही ऊपर की तरफ है। दो तीन साल बाद ये सिक्का भी copper nickel वाला एक्स रेयर कैटेगरी में शायद आ सकता है। इसका जो वजन है वही है नाइन ग्राम और डायमीटर है twenty three M M. UNC condition में आज की डेट में इस सिक्के का प्राइस है लगभग बीस हजार रुपये तक, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज तक यूएनसी कंडीशन में। सर्कुलेशन इशू, copper nickel का एक सिक्का सेट में भी मिलता है, जो यूएनसी सेट प्रूफ सेट होता है ना दोस्तों, उसमें भी मिलता है, लेकिन उसका प्राइस इतना ज़्यादा नहीं है, सर्कुलेशन का प्राइस सबसे ज़्यादा है। तो यूएनसी कंडीशन में copper nickel पाँच रुपये, dandi March वाला बीस हज़ार रुपये। अगर एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में है तो लगभग बारह हज़ार से तेरह हज़ार रुपये। वेरी फाइन कंडीशन में है तो लगभग सात हज़ार से आठ हज़ार रुपये। और अगर फाइन कंडीशन में है तो फिर भी आपको मिल सकता है तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये तक, थ्री थाउजेंड से three thousand five hundred rupees तक। तो दोस्तों पहले हो गया पाँच रुपये crop science वाला, दूसरा हो गया dandi March वाला, तीसरा जो सिक्का है तो बहुत फेमस सिक्का है, लगभग सभी जानते हैं, वो है पाँच रुपये tilakji वाला Coin. ये आप देख रहे हैं साइड स्क्रीन में, ये है tilakji वाला सिक्का। कौन नहीं जानता, सभी कलेक्टर्स इस सिक्के को जानते हैं और इसका प्राइस भी जानते हैं। लेकिन आज ग्राउंड प्राइस इस सिक्के का कितना आप जानते हैं? यूएनसी कंडीशन में है तो लगभग 5000 से 5500 या फिर 6000 तक, या फिर मान के चलिए 5000 से 6000 के बीच में इस सिक्के का प्राइस, मतलब tilakji वाला पाँच रुपये सिक्के का प्राइस आज की डेट में चल रहा है। ये भी एक कीमती और रेयर सिक्का है। tilakji या फिर तिलक वाले जितने भी सिक्के हैं, चाहे वो tilakji वाला हो या फिर नॉर्मल जो तिलक वाला copper nickel का सिक्का हो, या फिर नॉर्मल तिलक का स्टील का सिक्का हो, तीनों ही सिक्का आज की डेट में या तो रेयर कैटेगरी में है या फिर स्क्रैच कैटेगरी में है। तो कलेक्शन के लिए तीनों सिक्का ही अच्छा है और आगे चल के ये सिक्का और भी ज़्यादा महंगा होगा। तो दोस्तों पहला, दूसरा, तीसरा हो गया, चौथा सिक्का। चौथा सिक्का आप साइड स्क्रीन में देख सकते हैं। देखिए 50 years Khadi and village industries commission 2007 में इस सिक्के को इशू किया गया था और ये भी सिंगल मिंट सिक्का है बॉम्बे मिंट का, और tilakji वाला भी बॉम्बे मिंट सिंगल मिंट सिक्का है। और ये जो khadi village वाला आप देख रहे हैं, khadi village का जो सिक्का है वो स्टील का भी मिलता है, लेकिन दोस्तों स्टील आज की डेट में स्कैच कैटेगरी में आता है। लेकिन ये जो सिक्का आप देख रहे हैं ये है copper nickel का। इस सिक्के में भी आपको यूएनसी प्रूफ सेट में copper nickel का ये khadi village वाला मिलेगा और सर्कुलेशन में भी मिलेगा। सर्कुलेशन और प्रूफ यूएनसी सेट आप कैसे पहचानेंगे वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। कुछ कलेक्टर्स जो कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो सेट का सेट में भी जो यूएनसी प्रूफ सेट में जो सिक्का होता है वो भी copper nickel का होता है और जो सर्कुलेशन में मिलता है वो भी copper nickel का होता है, तो पहचाने कैसे? कोई तो ये भी कह सकता है ना जे यूएनसी कंडीशन, यूएनसी और प्रूफ सेट का Coin यूएनसी और प्रूफ सेट के प्रूफ सेट से तोड़कर ये भी कह सकते हैं ये सर्कुलेशन का सिक्का है और यूएनसी में है, तो ये भी तो हो सकता है। लेकिन दोस्तों इसका भी एक तरीका है पहचानने का कि सर्कुलेशन का कौन सा है और यूएनसी प्रूफ सेट का कौन सा है। आइए जानते हैं सबसे पहले प्राइस। ये भी आपने जो देखा ना, ये dandi March वाला सिक्के का जैसा प्राइस है यूएनसी कंडीशन में बीस हज़ार रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में ये khadi village वाला मैं बोल रहा हूँ, यूएनसी कंडीशन में बीस हज़ार रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में लगभग बारह हज़ार से तेरह हज़ार चौदह हज़ार के आसपास, और अगर वेरी फाइन कंडीशन में है तो लगभग सिक्स थाउजेंड सेवन थाउजेंड के आसपास, और अगर फाइन कंडीशन में है तो थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड के आसपास। तो दोस्तों ये सिक्का भी एक कलेक्टेबल सिक्का है और आज की डेट में अगर आपको सर्कुलेशन से मिलता है तो आप बहुत ही लकी हैं। अगर नहीं है, आपका बजट अगर थोड़ा सा अच्छा है तो आप जितने भी सिक्का मैं बोल रहा हूँ आप लेकर रख सकते हैं। बस दो तीन साल के लिए रखिए, आपको डबल ट्रिपल में प्रॉफिट मिल जाएगा। ये मेरा, मेरे तरफ से आप ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी मान लीजिए। इसके बाद जो सिक्का आता है वो देखिए आता है 150 years the first war of independence, ये भी 2007 में इशू किया गया था। अब एक और बात, इस सिक्के में भी आपको स्टील का सिक्का देखने को मिलता है, लेकिन ये जो सिक्का है ये है copper nickel का, और ये copper nickel का सिक्का भी सर्कुलेशन में इशू होता है। ये सिक्का भी यूएनसी प्रूफ सेट में आपको वो है copper nickel में ये पाँच रुपये देखने को मिलेगा, लेकिन सर्कुलेशन का सिक्का और यूएनसी प्रूफ सेट का सिक्का अलग है, डिफरेंस उसमें भी है। सेम प्राइस है, जैसे ये dandi March वाला प्राइस है, जैसे khadi village वाला प्राइस मैंने बताया copper nickel का, सेम प्राइस है दोस्तों। अब दोस्तों छठवा Coin या फिर सिक्स जो बोनस टिप मैंने आपको बताया, वो जानते हैं क्या है? वो है ये सिक्का। ध्यान से देखिए, ongc वाला, जिन्हें पता नहीं है वो कहेंगे हाँ ongc वाला सिक्का तो हमने देखा है, सर्कुलेशन में भी हमने मिला है। कोई कहेंगे हाँ हमें बाजार से मिला है या फिर ट्रेन बस से मिला है। लेकिन दोस्तों ये जो सिक्का है ongc वाला, ये copper nickel का है। और क्या आप जानते हैं ongc वाला सिक्का copper nickel का सर्कुलेशन में मिलता है? ongc वाला copper nickel का सिक्का तो आपने यूएनसी प्रूफ सेट में देखा है, लेकिन सर्कुलेशन में भी मिलता है और मैंने देखा है और फेसबुक में सेल भी होता है। प्राइस लगभग सेम है। dandi March वाला जो प्राइस है, khadi village copper nickel जो प्राइस है, first war वाला जो प्राइस है, वैसा ही प्राइस है ये ongc copper nickel का। लेकिन मैंने एक बात नोटिस की है, ये ongc जो copper nickel है, ये मैं अपनी बात कर रहा हूं दोस्तों, ये जो ongc copper nickel वाला है ये बहुत कम देखने को मिलता है। लोग तो कहते हैं प्राइस सेम है और मैंने बिकते हुए भी देखा है, लेकिन मैंने जितना मुझे एक्सपीरियंस है copper nickel ongc मैंने बहुत कम देखा है। देखिए यूएनसी प्रूफ सेट की बात मैं नहीं कर रहा हूं, सर्कुलेशन इशू की बात मैं कर रहा हूं। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, तो लगभग टोटल वैल्यू कितना हुआ है आप ये समझ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिए, अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे मेल कीजिए इस मेल आईडी पर contact at the rate numispage dot in. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।